नमस्ते, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। कैसे हो आप सब? तो जो ये प्लांट देख रहे हो, इसका नाम है फाइकस फाइकस प्लांट की वैरायटी है, जिसका नाम है ficus triangular. और आप इसका शेप देख सकते हो, हार्ट शेप में है, बहुत प्यारा दिखता है, सजावटी प्लांट है, परमानेंट प्लांट है, ये आसानी से आपको नर्सरी में मिल जाएगा। और ये आ, मैं तीन दिन के बाद आ रही हूँ। देखिए इसकी मिट्टी, और मैं तीन दिन से बाहर थी तो इसमें पानी नहीं डला डाले थे कोई। तो देखिए प्लांट फिर भी मुरझाया नहीं है, एकदम फ्रेश लग रहा है। तो मैं इसमें पानी देने आई थी, तो मैं यही दिखाना चाहती थी आपको कि ये देखिए मैं तीन दिन के बाद आई हूँ, इसकी मिट्टी सूख भी गई है, लेकिन ये प्लांट बहुत अच्छे से चल रहा है। हाँ, इसकी मिट्टी नीचे में पानी होगा, ज़रूर होगा, लेकिन ऊपर से बहुत सूख गया है। मैं तीन दिन के बाद इसको पानी दे रही हूँ। और देखिए ये प्लांट, तो आप इसको आपके गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए, ये प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा और ज़्यादा केयर टिप्स की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। हाँ, इसकी मिट्टी वेलड्रेन ज़रूर तैयार कीजिएगा, गमले में लगा रहे हैं तो इसके लिए वेलड्रेन मिट्टी तैयार कीजिएगा। इसकी मिट्टी में रेत ज़रूर ऐड कीजिएगा, क्योंकि इसको वैसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती और ये आ, कम पानी में भी चल जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती तो पानी नहीं देंगे, इसको ज़रूर पानी दीजिए, दिन में एक बार पानी दीजिए, ये आसानी से चल जाएगा। और ये कटिंग से आसानी से लग जाता है, आप कटिंग से बहुत सारे प्लांट आप बना सकते हो। और इसको सनलाइट की ज़रूरत रहती है, जैसे मैंने तो अभी इसको बाहर ही रखा है, जैसे आपको अगर आपके यहाँ ज़्यादा जगह नहीं है, इंडोर रखते हो तो इंडोर भी अगर रख रहे हो तो इसको पर्याप्त सनलाइट दीजिए। सनलाइट होती है ना तो जो इसकी पत्तियाँ हैं, वेरीगेटेड जो पत्तियाँ हैं, वो अच्छे से कलर आएगा। और ये देखिए एकदम टॉप में ये खिला मतलब इसकी पत्तियाँ रहती है, टॉप टॉप में इसकी पत्तियाँ रहती है, बहुत सुंदर दिखता है। और ये परमानेंट प्लांट है, आसानी से आपको नर्सरी में मिल जाएगा। और इसको ना ये एक साल हो गया है, बरसात के सीज़न में अच्छा ग्रोथ किया है इसने। ये छोटा था लेकिन अभी जब सर्दियाँ लग गई हैं ना तो इसकी थोड़ा सा ग्रोथ कम हो गया है। वैसे इस सर्दियों में ये थोड़ा कम ग्रोथ करता है और गर्मियों में भी, भी अच्छा ग्रोथ करता है, लेकिन सर्दी में थोड़ा कम ग्रोथ करता है। इसकी मिट्टी वेलडेन ही तैयार कीजिएगा और पानी तो आप दिन में एक बार दे दोगे ना, आसानी से चल जाएगा। और ये सर्दियों में थोड़ा डोरमेंसी में रहता है, अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाता, लेकिन धीरे धीरे ग्रोथ होता है। हाँ, इसकी ग्रोथ भी कम ही होती है, लेकिन बरसात में अच्छी होती है, सर्दियों में कम होती है। आप इसको चाहो ना तो बोनसाई लुक में दे सकते हो, जैसे नीचे आप कटिंग करते जाइए, ऊपर अच्छे से घना हो जाएगा। कटिंग करते जाओ ना तो फिर कोई भी प्लांट को आप अपने शेप में कर सकते हो। जैसे जैसे इसकी ग्रोथ होती है तो आप उसको कटिंग करते जाओ तो नए नए ब्रांच निकल जाते हैं और नए ब्रांच से आप इसको बोनसाई लुक में दे सकते हो या फिर एक पेड़ के आकार में आप इसको दे सकते हो। इसकी पत्तियाँ देखिए, जैसा लगता है जैसे कोई तितलियाँ हो, एक पीली पीली कलर की तितली आती है तो मेरे को वैसी लगता है इसकी पत्तियाँ।
और अपना इसको ये एक हाँ इसकी एक खासियत है कि आप इसकी जगह चेंज मत कीजिएगा। जैसे आपने इसको एक जगह में रख दिया ना तो आप उसी जगह में रखना है इसको। अगर इसको आप जगह चेंज करोगे ना, कभी अंदर कर दिए, कभी बाहर तो कभी अलग जगह तो ये थोड़ा सा शौक में चला जाता है। इसको एक ही जगह पसंद है, एक जगह रख दिए उसी में खुश होता है। अगर आप चाहो कि यहाँ पर अच्छा नहीं दिख रहा है तो मैं इसका जगह चेंज कर दूँगा तो फिर दिक्कत हो जाती है। ये प्लांट शौक में चला जाता है और बहुत जल्दी बुरा मान जाता है। क्योंकि मैं एक दो प्लांट को मैंने चेंज किया, एक सेफ्रेला का प्लांट आता है, उसको भी अगर आप जगह चेंज कर दीजिए कर दिए ना तो वो भी एकदम शौक में आ जाता है। उसको ना अपने आजू बाजू के एरिया बहुत पसंद आता है। जब वो एक जगह रह, रह जाता है ना गमला तो वो उसको चेंज करोगे ना तो उसकी पत्तियाँ मुरझाने लगती है। तो ये भी ऐसी प्लांट है, वेरीगेटेड वो भी रहता है और वो ये भी वेरीगेटेड है, इसकी पत्तियाँ आप देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट कलर में है। तो ना ये प्लांट जल्दी बुरा मान जाता है, तो आप एक जगह रखे हो तो वहीं पर रखना आप इसको। और इसको रिपोर्टिंग की ज़रूरत ना एक दो साल के बाद ही पड़ती है, इसको ज़्यादा रिपोर्टिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसका आ, क्या बोलते हैं, इसका जड़ बाउंड हो जाता है, लेकिन कोई ख़तरा नहीं रहता। आप दो साल तक फ्री होके इसके प्लांट को एक गमले में रख सकते हो। आप दो साल के बाद इसकी रिपोर्टिंग कर देना और रिपोर्ट करोगे तो फिर उसमें खाद, गोबर खाद ज़रूर मिलाना, तो ये पौधा उतना इस पौधे को दिक्कत नहीं होगा। आ, इसमें आप गोबर खाद डाल सकते हो, महीने में एक बार गोबर खाद डाल सकते हो, एक मुट्ठी गोबर खाद डाल दोगे और वर्मी कंपोस्ट भी आप डाल सकते हो। अगर चाहो तो आप डीएपी की दो तीन दाने, दो तीन दाने, हाँ तीन दाने ही आप डाल देना, तो ये पौधा अच्छा रहेगा। और जैसे ना गोबर खाद इसमें अच्छा डालिए और एकदम जैसे ज़रूरत है तो भी डालिए, आप चाहो तो डाल सकते हो, महीने में एक मुट्ठी डाल लेना। और इसको ज़्यादा खाद देने की भी ज़रूरत नहीं रहती, जैसे हर पंद्रह दिन में कोई खाद देना होता है तो हर पंद्रह दिन में ना दे के आप एक मुट्ठी गोबर खाद महीने में एक बार दे देना, ये प्लांट चल जाएगा। ये कटिंग से ऐसे आसानी से लग जाता है। कटिंग से आप लगा रहे हो तो बरसात के दिन में करिए, और सर्दियों के दिन में इसकी ग्रोथ थोड़ा कम होती है तो आप सर्दियों में भी कर सकते हैं, लेकिन वेल्डन मिट्टी में ही इसकी कटिंग लगाना आप। तो वेल्डन मिट्टी में जैसे लगाए हो ना तो जल्दी से ग्रो कर जाता है। आप इसको ज़मीन में भी लगा सकते हो। ज़मीन में लगा रहे हो तो आप ऐसी जगह रखिए, जैसे ज़मीन में लगा रहे हैं ना तो आप देखिए कि आपके गार्डन चिकनी मिट्टी तो नहीं है या फिर लाल मिट्टी तो नहीं है। तो अगर आपके यहाँ भूरी मिट्टी है तो ये प्लांट अच्छे से चल जाएगा। इसकी वैसे वैरायटी बहुत सारी होती है, लेकिन अभी तो मेरे पास सिर्फ यही वैरायटी है। ये हार्डी प्लांट होता है, ज़्यादा सॉफ्ट प्लांट भी नहीं है कि ये कभी जल्दी ख़त्म हो जाए तो ये जल्दी ख़राब नहीं होता तो आप इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, आसानी से ये चल जाएगा। और इसकी पत्तियाँ देखिए, आप ध्यान करिए, एक पीली कलर की तितली आती है, सेम वैसी दिखती है। तो ये प्लांट मेरे को सौ रुपये में पड़ा था, थोड़ा सा इसका ग्रोथ हुआ है, इससे थोड़ा छोटा था, लेकिन एकदम ज़्यादा ग्रोथ नहीं होता, लेकिन इसको साल भर हो गया, एक साल हो गया ये प्लांट, एक साल में इतना बड़ा, पहले थोड़ा छोटा था, लेकिन ग्रोथ हुआ ना, बरसात, अभी बरसात का सीज़न गया है, अभी ठंड स्टार्ट हुई है ना तो इसकी ग्रोथ अब कम हो जाएगी, बरसात में अच्छा ग्रोथ हुआ इसका। और मेरे को ये ना एकदम तितली तितली लगा था, जैसे ऐसा लगा था, जैसे ऐसा लगता है जैसे ये इस पेड़ में ना बहुत सारी तितलियाँ बैठी हुई हैं तो ऐसे ही दिखता है ये। और ना आप जैसे बोनसाई लुक में इसको देना चाहते हो तो नीचे नीचे में आप कट कर देना तो ऊपर का जो है ऊपर का भाग ना वो घना होता जाएगा। मेरा तो ऐसा नहीं है, बोनसाई लुक में मैंने नहीं दिया है, मैं इसको ऐसी पेड़ टाइप का रखूँगी, मेरे को पेड़ टाइप का बहुत अच्छा लगता है। बोनसाई भी बहुत सुंदर दिखता है, लेकिन ना ये जैसे पेड़ जैसा आप देख ही सकते हो, पेड़ जैसा दिख रहा है। वैसे इसमें मैंने तीन दिन हो गया पानी नहीं डाला है, आप देखिए मिट्टी सूखी लग रही है ना, तो मैं इसमें डालूँगी अभी। अभी सुबह सुबह का टाइम है ना, तो मैं कल से बाहर थी तो मैं नहीं डाला था, तो वही मैं सोची कि आपको ये साथ वीडियो शेयर किया जाए। वैसे ये आठ इंच के गमले में लगा है, आप चाहो तो दस इंच के गमले में इसको लगाओ और या फिर बारह इंच के गमले में लगा सकते हो। और ये ना जैसे कटिंग करते जाओ तो एक ही एक ही क्या बोलते हैं, एक ही सीधा सीधा जाता है, ऊपर की तरह, ऊपर की तरफ जाता है, एक ही तने में रहता है। और आप जैसे ये देख सकते हो वैसे ऊपर का भाग घना है और नीचे का एकदम उतना नहीं है घना। वैसे मैंने कटिंग नहीं किया है एक भी बार इसको, क्योंकि मैं इसको बोनसाई लुक में देना ही नहीं चाहती थी, इसको ऐसे ही रखना चाहती थी पौधे के लुक में, पेड़ के लुक में। देख रहे हो पेड़ जैसा दिख रहा है ना, छोटा पेड़ जैसा दिख रहा है। और ये ये बाहर है, सुबह की इसमें दो तीन घंटे की धूप लगती है, बाकी इसको ज़्यादा धूप में नहीं रखती मैं, क्योंकि पत्तियों में थोड़ा सा आ, आ, जल मत जाए ऐसा करके, ऐसा दो तीन घंटे की धूप में ये चल जाता है। हाँ लेकिन लाइट आनी चाहिए भाई इसमें, आ, आप ऐसी जगह रखो जहाँ लाइट रहे। और इसमें जैसा फंगस अटैक होगा, अगर आपके पास फंगस, आपके पौधे में फंगस अटैक होता है तो आप नीम ऑयल का छिड़काव करिए। जैसे ठीक नहीं हो रहा है तो हर दिन आप छिड़काव करिए नीम ऑयल का। दो तीन दिन अगर आप करोगे ना लगातार तो फिर ठीक हो जाएगा। अगर आपका पौधा ठीक ही नहीं हो रहा है तो आप दुकान से भी इसके लिए दवाई ला सकते हो अपने हिसाब से। मैं नीम ऑयल का ही छिड़काव करती हूँ। नीम ऑयल में ये ठीक हो जाता है। जैसे ठीक नहीं हो ना तो लगातार मैं दो तीन दिन तक इसका छिड़काव करती हूँ। सुबह सुबह करती हूँ या फिर शाम को करती हूँ। दोपहर में बिल्कुल मत कीजिएगा। कोई भी दवाई का छिड़काव आप दोपहर में बिल्कुल मत कीजिएगा। शाम को कीजिए या फिर सुबह कीजिए। शाम को करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि सुबह करोगे तो फिर दिन भर धूप रहेगा ना तो थोड़ा सा पत्तियाँ जलने का खतरा रह जाता है। तो आप हो सके तो शाम को करिए। तो शाम को अगर करेंगे ना तो रात में इसको मॉइस्चर मिल जाएगा और ये दवाई भी अच्छा पौधे में लग जाएगा। तो इसके लिए आप नीम ऑयल या फिर कोई भी दवाई ला सकते हो। वैसे फंगस बहुत कम लगता है, लेकिन अगर फंगस लगा है तो नीम ऑयल का पूरे अच्छे से छिड़काव कर देंगे तो ये ठीक हो जाएगा। और वेल्डन मिट्टी तैयार ही कीजिए। वेल्डन मिट्टी में कोई भी पौधा सर्वाइव कर जाता है तो वेल्डन मिट्टी तैयार कीजिएगा इसके लिए। और ये पौधा आपको अच्छा लग रहा है, ये पत्तियाँ अच्छी लगी हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और अच्छे अच्छे कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। और प्लीज़ वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो देखने के बाद ही कमेंट्स कीजिए और लाइक कीजिएगा, क्योंकि कमेंट्स तो आता है बट लाइक नहीं आता, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा।